इस वीडियो को देखने से पहले पार्ट वन ज़र देख ले जिसमें हमने जाना था कि कैसे नेरु जी इंद्रा गांधी के रिष्टे के लिए सज्जे हो जाते हैं और कुछ समय के बाद इंद्रा गांधी के रिष्टे में खटास भी आ जाती हैं उसी दोरान 8 सितंबर 1960 को जब इंद्रा अपने पिता के साथ एक विदेश दोरे पर गई हुई थी तब फिरोज गांधी के मृत्ती हो गई इंद्रा गांधी को परिवार के मौहल में राजनेतिक विचारधारा विरासत में प्राप्त हुई थी 1941 में ऑक्सवर्ट से भारत वापस आने के बाद में भारतिय स्वतंतरता आंदोलन में शामिल हो गई सन 1947 के भारत विवाजन के दोरान उनोंने शर्नार्थी स्विरों को संगठित करने तथा पाकिस्तान से आए लाखों शर्नार्थियों के लिए चेकित्सा संबंदित देखभाल प्रदान करने में मदद की उनके लिए प्रमुख सर्वजनिक सेवा का या पहला मौका था दीरे दीरे पार्टी में उनका कद काफी बढ़ गया 42 वस की उमर में 1969 में हुआ कॉंग्रेस पार्टी की अध्यश भी बन गई इस पर कई आलचोकों ने दवी जुबां से पंडित नहरू को पार्टी में परिवार वाद फैलाने का दोशी ठहराया था फिर 27 मैं 1964 को नहरू के निदन के बाद इंदरा चुनाउजीत का सूचना और प्रसारन मंत्री बन गई 11 जनवरी 1966 को भारत के दूसरे प्रदान मंत्री श्रीलाल भादर शास्त्री की आसमय एक मित्यों के बाद 24 जनवरी 1966 को श्री मति इंदरा गांधी भारत की तीसरी और प्रतम महिला प्रदान मंत्री बनी इसके बाद तो वह लगता तीन बार 1967, 1977 और फिर चौति बार 1984 देश की प्रदान मंत्री बनी 1967 के चुनाउँ में वह बहुत ही कम भाउमत से जीत सकी थी लेकिन 1971 में फिर से वह भारी भाउमत से प्रदान मंत्री बन गई और 1977 तक रही, 1977 के बाद और 1980 में एक बार फिर प्रदान मंत्री बनी और 1984 तक प्रदान मंत्री के पत पर रही, 16 वर्स तक देश की प्रदान मंत्री रही इंद्रा गांदी के शासन काल में कई उतार चड़ावाए। लेकिन 1975 में अपात काल और 1984 में सिख दंगा जैसे कई मुद्दो पर इंद्रा गांदी को भारी विरोत प्रदर्शन और तीकी आलुचनाएं भी जिलनी पड़ी थी। दंग रक्षक की ही गोली का शिकार होना पड़ा और वादेश की एकता और अखंडता के लिए कुर्बान हो गई। तो थैंक यू फो वाचिंग। जैहिंद।